आज हम बनाएंगे एक बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी पनीर का सैलेड तो आप चाहें तो इसको डिनर में भी खा सकते हैं और ब्रेकफास्ट में भी यह जो है आपके लिए हेल्थ के लिए बहुत ज्यादा बेनिफेट करता है क्योंकि प्रोटीन से भरपूर है और साथ ही साथ आप इसको वेट लॉस में भी अपने जरूर खाईए उसमें भी आपको हेल्प करेगा तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं इस सैलेड के लिए सबसे पहले मैंने यहां पर पनीर लिया है और पनीर को मैं क्यूब्स में कट कर रही हूं अब हमें इसमें कोई भी हम फ्लेवर ले सकते हैं डाल सकते हैं जिससे पनीर में थोड़ा मैरिनेशन हम कर सकें तो इसके लिए यहां पर आप पैरी-पैरी मसाला भी यूज़ कर सकते हैं पाव भाजी मसाला भी यूज़ कर सकते हैं थोड़ा सा गरम मसाला और कोरियंडर प जरूरी नहीं है आपको अलग से पैरी-पैरी मसाला लाना है आप सिर्फ पाव भाजी मसाला डाल कर देखिए आपको बहुत टेस्टी लगे गाई है और आपके पास जो भी वेजीज हैं उनको आप जूलियन्स में कट कर दीजे लंबी-लंबी स्लाइसे जो हैं उसमें हम कट क कॉर्ण भी डाल सकते हैं लेकिन डिनर में जो है कॉर्ण थोड़ा सा वाइड करने चाहिए तो मैंने यहां पर जो हैं वेजीज को मैं लंबे-लंबे काट लोंगी सारी वेजीज को अच्छा आप चाहे तो यहां पर पनीर की जगा तोफू भी यूज़ कर सकते हैं और या फिर आप जैसे सोया है सोया को आप आदा गंटा सोप कर लीजिए और आप उनको भी फिर निचोड कर और थोड़ा सा रोस्ट करके आप यूज़ कर सकते हैं पर जिसको भी आप ले रह अब यहां पर मैं एक बावर ले लूँगी और इसके अंदर जितनी भी मैंने सबजियां काटी हैं उनको ट्रांसफर कर लूँगी इसके अंदर और मैं यहां पर प्याज काटना भूल गई थी तो मैं हाफ के करीब यहां पर जो है अनियन का यूज करूँगी इनको भी मैं स्लाइसिस कर लूँगी और इनकी स्लाइसिस को भी हम जो है अपने सैलेड में डाल लेंगे जो रेसिपी है इसके अंदर आपके उपर कोई रेस्रिक्शन नहीं है कि आपको किस तना की वेजीज लेनी है और यहां पर मैं पनीर को थोड़ा सा मैंने ओलिव ओल लिया है आप को कोनट ओल भी यूज कर सकते हैं तो उसके अंदर आप हलका सा उसको रोस्ट कर लिजी ता कि जो भी मसाला हमने डाला था मैरिनेशन किया था पनीर का वो उसमें अच्छी तना से फ्लेवर्स आ जाएं तो बस हमारा यह जो पनीर है वो रोस्ट हो चुका है दो से तीन मिनट के अंदर यह रोस्ट हो जाएगा आपका पनीर अब इसके बाद हम बनाते हैं ड्रेसिंग उसके लिए मैंने यहां पर हंकर्ड लिया है मैंने थोड़ा सा जो कर्ड था एक कटोरी के करीब उसको चलनी में रख लिया था देखिए इस तरह से वो आदे घंटे के अंदर ही आपका जो है पानी सारा निकल जाएगा और अब ह सब्सक्राइब यहां पर काला नमक भी डाल सकते हैं और काली मिर्च भी डाल सकते हैं मैंने उसके बाद राला इसमें थोड़ा सा ओली वॉयल मैं बहुत ज्यादा ओल यूज नहीं करें इस ड्रेसिंग में तो मैंने यहां पर हाफ टी स्पून के करीब लेया होगा उली को और आप इसके अंदर मस्टर्ड सॉस और शेहद भी यूज़ कर सकते हैं अगर आप अपनी ड्रेसिंग को थोड़ा सा स्वीट टच देना चाहते हैं तो और मैंने अभी हाँ पर डाल दिये मैं कोई काली मिर्च का यूज़ नहीं कर रही हूं लेकिन डाइजस्टिफ के सिस्टम के लिए बहुत अच्छी होती है ब्लैक पैपर तो आप चाहें तो इसको डाल सकते हैं थोड़ा सा तो बस हमारी इतनी सिंपल सी इजी सी जो है रेसिंग बन जाएगी मैं अब इसमें थो मिक्स कर दिया है और बस अब अपने जो हमारी सेलड थी उस बाओल के अंदर हम यह अपना जो ड्रेसिंग है उसको ट्रांसफर कर लेंगे अब इसको अच्छा सा एक मिक्स देंगे और लीचिये हमारी ड्रेसिंग जो सैलड है वो रेडी है अब हम इसको सिर्व करते है dress हमारी सैलेट बन कर तयार है आप इसको डिनर में खाईए इंजॉय कीजिए और आप अगर लूस कर रहे हैं तो जरूर से जरूर इसको खाईए क्योंकि प्रूटीन से भरपूर है और आपको मैंने पहले ही बताया है कि इसमें आप पनीर की चगा तोफू भी यूज कर सकती है और स्वेविन भी जंक भी डाल सकती है तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंदा आए तो फ्रेंड्स प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए मेरी वीडियो को थैंक यू सो मच मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में बाबाई